Hello everyone, welcome to Divine Care. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपनी heart beat को नॉर्मल रख सकते हैं। एक सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट बताऊंगी acupressure की हेल्प से, जो कि बहुत हेल्पफुल रहेगा। अगर हमारी heart beat बढ़ बढ़ी हुई है तो उसको कम करने में, और agar heart beat down low चली गई है तो उसको नॉर्मल लाने में। सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि heart beat होती क्या है। heart beat को ही हम pulse rate भी कहते हैं। एक पर्सन का heart एक मिनट में जितनी बार धड़कता है वो उसका heart beat या pulse rate होता है। जब हम एक स्टैंडर्ड की बात करते हैं कि कितनी स्टैंडर्ड हमारी हार्ट रेट या pulse rate होना चाहिए, तो एक हेल्दी पर्सन का heart एक मिनट में 60 से लेकर 100 बार धड़कता है। अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो कौन-कौन से सिम्टम्स आते हैं जिन लोगों की heart beat बहुत कम या बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो सबसे पहली चीज़ कि सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, चक्कर आने शुरू हो जाते हैं, बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा पैल्पिटेशन रहने लगती है, कई बार बेहोशी भी आ जाती है, कंसंट्रेशन फोकस करने में प्रॉब्लम होने लगती है। इसके साथ साथ शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग भी हो सकती है। अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कारण है कि किसी पर्सन की heart beat एबनॉर्मल हो जाती है, बहुत कम या बहुत ज़्यादा हो जाती है। सबसे पहली चीज़ एनीमिया, इसका बहुत बड़ा कारण है। high blood pressure की वजह से हो सकती है। जिन लोगों में बहुत ज़्यादा ओबेसिटी है उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। एस्थमा जिनको है उनको भी heart beat से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। थायराइड की वजह से भी heart beat से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार फीवर में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अब हम डिस्कस करेंगे वो सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट जो कि बहुत हेल्पफुल रहेगा जब हमारी heart beat या तो बढ़ गई है या घटी है। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि जब हमारी heart beat बढ़ जाती है, मतलब 100 से ज़्यादा हो जाती है, तो उस कंडीशन को हम ट्रेकिकार्डिया कहते हैं। एंड जब हमारी heart beat 60 से नीचे चली जाती है तो उस कंडीशन को हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। तो जो हमारा पॉइंट है उस पॉइंट का नाम है यू बी टेन। ये पॉइंट हमें मिलेगा हमारे हाथों पर पीछे की तरफ, थंब के बैक साइड। कहाँ पर? जो ये थंब का ऊपर वाला जॉइंट है इससे नीचे। अब थंब में बिल्कुल सेंटर में हम एक लाइन खींच दें, ये हमारी जीवी मरीडियन जारी होती है, गवर्निंग वेसल, और उसके बिल्कुल पैरेलल एक और लाइन जारी होती है मरीडियन, उसको हम कहते हैं यूबी मरीडियन। तो ये यूबी मरीडियन का टेंथ पॉइंट है। ये हमें मिलेगा इस वाले जॉइंट से ज़रा सा नीचे और सेंटर से थोड़ा सा इधर की तरफ। देखिए मैं आपको इस पॉइंट को लगाकर दिखाती हूँ।
ये देखिए, मैंने आपको इसे लोकेट करना भी बता दिया है। एक सेंटर लाइन पहले विजुअलाइज कीजिए, उसके पैरेलल एक दूसरी लाइन टुवार्ड्स इंडेक्स फिंगर हमें विजुअलाइज करनी है और उस पैरेलल लाइन पर थंब जॉइंट से ज़रा सा नीचे हमें ये पॉइंट मिलेगा यू बी टेन। हम इसको पहले स्टिमुलेट करेंगे प्रोब की हेल्प से। सॉफ्ट और डीप दो से तीन बार हमें प्रेशर देना है। एंड यहाँ पर हमें ब्योल मैग्नेट लगानी है जो दो कलर की होती है, एक तरफ से वाइट होती है और एक तरफ से येलो होती है। तो जब हमारी pulse rate बढ़ी हुई है, मतलब सौ से ज़्यादा पहुँच गई हैं, तो उसको क्या करना होगा, वहाँ pulse rate को डाउन लाना है, मतलब वाइट कलर जो है वो स्किन पे टच कराना है। ये जो हमारा वाइट कलर होता है ये सेडेशन का पॉइंट होता है, मतलब उन pulse rate को ये कम लाएगा। तो हमें यहाँ पर जो ये हमारा ब्लैक डॉट मैंने लगाया है, यहाँ आपको ब्लैक डॉट नहीं लगाना है, वाइट वाला पार्ट जो है वो स्किन पे टच करा देना है, राइट। रात को करा दीजिए और सुबह इसको हटा दीजिए, करीबन आठ से दस घंटा। इसको लेफ्ट हैंड में भी आपको लगाना है, सेम इसी तरह से राइट थंब में भी इसको लगाना है। लोकेट करने का तरीका वही है जो मैंने आपको यहाँ एक्सप्लेन किया। अब एक दूसरी कंडीशन कि जब pulse rate साठ से नीचे चली जाती हैं, जिसको कि हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं, तो वहाँ पर हमें जो येलो वाला पार्ट है, मतलब अब हमें pulse rate को बढ़ाना है, ये हमारा टोनिफिकेशन का कलर है, तो यहाँ पर हमें जो येलो वाला पार्ट है वो स्किन पे टच करा देना है, राइट। ये बहुत सिंपल सा तरीका है। सेम वही लेफ्ट हैंड में भी लगाइए इसको और राइट हैंड में भी लगाइए। तो जो ये प्रॉब्लम है कि जिनकी pulse rate बहुत कम रहती है, heart beat बहुत कम रहती है, या किसी की heart beat pulse rate बहुत ज़्यादा रहती है, तो वहाँ पर आप इसको यूज़ करके उन pulse rate को या heart beat को नॉर्मल ला सकते हैं। ये बहुत एक सिंपल सा ट्रीटमेंट है और बहुत सारे लोगों के लिए बहुत यूज़फुल रहेगा। आप इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अगर आप भी इस acupressure को सीखना चाहते हैं तो मैंने एक Basic Acupressure Course बनाया है जिसमें बहुत सिंपल तरीके से सभी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है। किसी भी एज ग्रुप या किसी भी एजुकेशन बैकग्राउंड से पर्सन है वो उसको सीख सकता है और करीब सौ से ज़्यादा अपनी परेशानियों को, अपनी प्रॉब्लम्स को हैंडल कर सकता है अपने आप। इस कोर्स के लिए एक वीडियो भी बनाई है, उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप उसे वहाँ जाकर देख सकते हैं। और अगर आप इस कोर्स को ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट या हमारी ऐप पर जाकर ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आपको heart beat से रिलेटेड ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप इसे और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।